हाय हेलो सभी को गुड मॉर्निंग। बच्चों हम लोग क्या सीख रहे थे haloalkanes में reactivity selectivity principle. This is what we were discussing. तो हमने बहुत सारा इसमें डिस्कशन कर लिया था। तो आज इसी को फर्दर आगे बढ़ाते हुए एनर्जी के अनुसार स्टडी करना प्रारंभ करते हैं रिएक्टिविटी सेलेक्टिविटी सीरीज को। तो बने रहिए हमारे साथ, ठीक है, बने रहना है। तो मैं राजीव आप सभी का आपके अपने ही चैनल इसमें Virtual Vidya में स्वागत करता हूं। अब आराम से सुनिए, देखिए भी, ठीक है। सो, हम लोग सीख रहे थे कि क्लोरीन कैसे रिएक्शन करता है एल्केन्स, ठीक है। एल्केन से अगर हम लोग हेलो एल्केन बनाते हैं तो उसमें रिएक्टिविटी सेलेक्टिविटी कैसे वर्क करता है वो। तो हमने ये बताया था लास्ट क्लास में कि अगर हाइड्रोजन वन डिग्री हो, क्या हो, हाइड्रोजन वन डिग्री हो तो क्लोरीन क्या करता है, हाईली रिएक्टिव होता है। यानी एक हटा-कटा ऐसा बता चुके हैं कि हटा-कटा ऐसा इंसान है जो किसी के साथ भी भिड़ने के लिए तैयार रहता है। वो ये नहीं देखता है कि सामने वाला इंसान से मैं पीटूंगा या मैं मारूंगा, क्योंकि वो जानता है मैं हटा-कटा हूँ, मैं ही मारूंगा, ठीक है। तो ये आराम से क्लोरीन क्या करता है, जहां मिला जो मिला उसी के साथ भिड़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वन क्लोरोप्रोपेन 45% बनता है और टू क्लोरोप्रोपेन 55% बनता है। यहाँ तक तो कुछ सही है, कुछ सही दिख भी रहा है, लेकिन यहाँ देखिए अब ले रहे हैं टू मिथाइल प्रोपेन। क्या ले रहे हैं, टू मिथाइल प्रोपेन। यहाँ पे देखिए अगर एक्चुअली में सब कुछ ड्रॉ किया जाए तो यहाँ सी एच थ्री है, यहाँ भी सी एच थ्री है और यहाँ भी सी एच थ्री है। तो इसमें होता क्या है, करता क्या है वो क्लोरीन क्या करता है, जो क्लोरीन है वो क्या करता है, हाइड्रोजन को क्या करता है, रिप्लेस करता है। क्योंकि यहाँ कार्बन को तो वो रिप्लेस कर नहीं रहा है, हाइड्रोजन को वो रिप्लेस कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए वन डिग्री हाइड्रोजन कितने हैं, वन टू थ्री, यानी कि वन डिग्री जो हाइड्रोजन है वो थ्री थ्री जा नाइन है, और जो थ्री डिग्री है सिर्फ यहाँ पे एक होगा, ओनली क्या है, वन है। तो रिएक्टिविटी सीरीज के अनुसार हमने क्या सीखा था कि जो थ्री डिग्री हाइड्रोजन होता है वो हाईली रिएक्टिव होता है वन डिग्री हाइड्रोजन से। तो इस थ्री डिग्री हाइड्रोजन का प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होना चाहिए था, जल्दी निकलना चाहिए था, निकलना चाहिए था ना, यानी सबसे पहले ज़्यादा अमाउंट में क्या बनना चाहिए था, ये बनना चाहिए था। लेकिन बात यहाँ वही है कि क्लोरीन क्या है, वो नंबर्स देखता है, वो ये नहीं देखता कि वो थ्री डिग्री है वो ज़्यादा रिएक्टिव है, उसका ज़्यादा रिएक्टिविटी है या नहीं। वो नंबर्स जहाँ ज़्यादा जल्दी नंबर ज़्यादा दिख गए वो वैसे ही जाकर के भिड़ जाता है। जैसे कबड्डी खेलते हो ना, जैसे प्रदीप नरवणे का नाम हमने सुना होगा, वो ये नहीं देखते हैं कि मेरे सामने कितने हैं, बस गए और सभी के सभी अपोजिट टीम से भिड़ जाते हैं। वही क्या है, क्लोरीन करता है, वो सीधा भिड़ जाता है जो ज़्यादा दिखे।
उसी के साथ भिड़ता है सबसे पहले। दैट इज द रीजन यहाँ पे क्या है, टू मिथाइल टू क्लोरो, अगर इसका नाम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, वन टू टू क्लोरो, पहले क्लोरो लिखना पड़ेगा क्योंकि एम बाद में आता है, ये सब पढ़े होंगे आप लोग। Two chloro two methyl propane ये पहले बनेगा, और ये कितना बनेगा, सिक्सटी थ्री परसेंट। सो ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ऐसा होता क्यों है। So the simplest answer is due to the what reactivity of chlorine, where he doesn't see the degree, what he sees the numbers, numbers देखता है, जैसे ही मिले वैसे ही भिड़ गए। और ठीक है, यहाँ पे two chloro two methyl propane बन गया, ये क्या होगा, टू क्लोरो टू, टू पे ही दोनों है, two chloro two methyl propane. So this will be only thirty seven percent. ये पॉइंट क्लियर है या नहीं ये बताइए। This is the very important part of discussion. क्योंकि ये समझ में आ गया तो फिर आराम से क्लोरीन का आप समझ में आ गया होगा, क्योंकि आगे जब ब्रोमीन में बढ़ेंगे तो वो उसका कहानी ही बदल जाता है। कैसे बदलता है वो सीख, आगे बने रहिए हमारे साथ, सीख जाइएगा, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को भी? ठीक है, तो बहुत अच्छा, आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ठीक है बच्चों, हम लोग क्या देखा क्लोरीन में कि उसका प्रोबेबिलिटी फैक्टर ज़्यादा है सेलेक्टिविटी से, यानी वो एनर्जी पे ज़्यादा नहीं देखता है, वो देखता क्या है, प्रोबेबल कि मैं कैसे जाके किसी से भिड़ूं। अब यही केस हम ब्रोमीन के साथ करते हैं, यानी टू मिथाइल प्रोपेन हमने लिया था उसमें, अब आते हैं क्या किसमें, प्रोपेन में, ठीक है, किसमें, टू मिथाइल प्रोपेन में। तो लेक्चर अच्छा लग रहा है तो थम्स अप कीजिए, ठीक है, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, किसको, Virtual Vidya को, ओके, ठीक है। तो आते हैं इस पे। अब इसी को ब्रोमीन क्या किया, अटैक किया किस पे, टू मिथाइल प्रोपेन पे। ब्रोमीन को भी क्या करना है, यहाँ ब्रोमीन को भी क्या करना है आपको, हाइड्रोजन को रिप्लेस करना है। रिप्लेस किसको करना है, हाइड्रोजन को। तो जो ब्रोमीन भाई साहब हुए वो क्या किए कि जो थ्री डिग्री हाइड्रोजन था उस पे जाकर के अटैक कर दिए। कहे मुझे जो ज़्यादा नंबर्स है उससे मेरे को मतलब नहीं है, मैं उससे ज़्यादा जाकर के भिड़ूंगा जो ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है, यानी एकदम एक वो भी रिएक्टिव और कहा मैं भी रिएक्टिव, तो मैं थोड़े ना जो नॉन रिएक्टिव है उससे भिड़ने वाला, यानी एक लेवल में आकर के भिड़ूंगा। That is what bromine does. यानी जब ये रिएक्शन करवाते हैं तो ऑलमोस्ट नाइन्टी नाइन परसेंट बनता है थ्री डिग्री, ठीक है, यानी थ्री डिग्री पे जाकर के अटैक करता है। क्या अगर इसको नाम देंगे तो क्या होगा, टू ब्रोमो Two methyl what is propane. ये आईपैक नेम सीख लीजिएगा आप लोग, ठीक है, क्लास इलेवन में ही सिखाया जाता है। सो दिस इज व्हाट, तो ब्रोमीन क्या हो गया, ये सेलेक्टिव हो गया, ये चूज करता है कि मुझे क्या पसंद है, ठीक है। जैसे आप लोग भी बच्चे हैं, आप लोग का भी पसंद और नापसंद होता है। घर में माँ अगर खाना बना दी तो जो आपको पसंद ना हो आप सीधे फेंक देते हैं, है ना। और इसके एक स्टेप आगे अगर स्कूल में हो, कुछ दोस्त लोग पसंद ना हो तो उसको ढूंढते फिरते हैं। किसी से मान लिया झगड़ा हो गया हो, ठीक है, मान लिया आप ब्रोमीन हैं, आपका किसी से झगड़ा हो गया है, तो वो ढूंढते फिरते हैं आप कि वो कहाँ मिले कि मैं उसे ठोकूँ। वही ये ब्रोमीन है, ये क्या करता है, थ्री डिग्री हाइड्रोजन को, थ्री डिग्री हाइड्रोजन को ढूंढते फिरता है कि तू मुझे कहीं भी मिल तो जा, मैं तुझे छोड़ने वाला नहीं। So this is the reason क्या bromine is selective, he chooses, he prefer to choose, किसी के साथ किसी को नहीं। ऐसे होता है ना कि कभी हम लोग अगर <laughs> यंग लाइफ में पता नहीं कितनों को पसंद कर लेते हैं, कर लेते हैं ना, कि सर ऐसा बात कर रहे हैं, अरे समझाने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन एक टाइम ऐसा आता है कि हम किसी को चूज करते हैं कि हमें ये ज़्यादा पसंद है, दैट इज व्हाट ब्रोमीन। तो इसके पीछे का भी साइंस है, ठीक है। तो जो फैक्टर्स है क्लोरीन के लिए इस तरीके से है, क्लोरीन के लिए four point four point sorry five point four is to, ये three degree two degree one degree का सेलेक्टिविटी बता रहे हैं, ठीक है। ये है five point four, three point something होना चाहिए इसे, थ्री पॉइंट एट और वन। इसका कहने का मतलब समझ आता है आपको कि क्लोरीन को अगर वन डिग्री मिला हाइड्रोजन, तो अगर वन है चांसेस उसके क्या अटैक करने के, तो थ्री डिग्री के भी मात्र फाइव पॉइंट फोर है, यानी लगभग साढ़े पाँच गुना ज़्यादा है। लेकिन यही जब ब्रोमीन में आते हैं तो देखिए कहानी कहाँ बदल जाता है। जो sixteen hundred is to eighty, I think ऐसे ही है, एटी या एटी टू के आसपास है, एटी टू इज टू वन है। यानी ये जो ब्रोमीन है, ये जो ब्रोमीन है क्या कर रहा है, अगर वन डिग्री पे इसका प्रोबेबिलिटी वन है तो थ्री डिग्री हाइड्रोजन पे क्या है, सिक्सटीन हंड्रेड टाइम्स है, है ना, कितना ज़्यादा है। यानी इसी कारण से क्या है, ये चूज करते फिरता है, ढूंढते फिरता है कि कहीं तो मिल जा मेरे भाई थ्री डिग्री। अगर थ्री डिग्री ना मिला तब जाकर के टू डिग्री को ढूंढते फिरता है। चलो ठीक है, यानी जिसे हमें मारना हो वो ना मिला, उसका नज़दीकी दोस्त मिल गया तो उसी को चलते चलो इसी का बजा दिया जाए। <laughs> करते हो ना, करते हैं यंग में, ठीक है। <laughs> तो ये है ब्रोमीन का कहानी। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है। लोग इसको क्या करते हैं ना, सीरियसली पढ़ा करके सीरियस बनाते हैं। अरे क्या सीरियस, सीरियस पढ़ने से फ़ायदा थोड़े होता है, एकदम आराम से पढ़िए, ठीक है। तो समझ आया, पसंद भी आया तो थम्स अप, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को दिक्कत होनी नहीं चाहिए, ठीक है।
तो ठीक है, एकदम मस्ती में आज का सेशन निकला, मज़ेदार भी रहा। मुझे भी विश्वास है कि आप लोगों को भी ये सेशन पसंद आ रहा होगा और आया भी होगा। तो हमने आज haloalkanes का सेलेक्टिविटी रिएक्टिविटी प्रिंसिपल पढ़ लिया, सीख लिया, ठीक है। यहाँ तक अब तक haloalkanes से शुरू से कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम पूरे एक ही क्लास में, जो कि क्लास थोड़ा लॉन्ग होगा, पूरा रिवाइज करवा देंगे आपसे, ठीक है। तो पुनः एक बार कह रहा हूँ कि अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को बताइए, हमारी टीम का मनोबल बढ़ाइए, ठीक है। तो आज का लेक्चर हम यहीं एंड कर, एंड कर रहे हैं। मिलते हैं अगले सेशन में एक और मज़ेदार टॉपिक के साथ। तो बने रहिएगा हमारे साथ अगले सेशन में। आज के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।